लेकिन अगर दुनिया में मंदी होगी तो एज कॉमर्स मिनिस्टर क्या आप Nervous होते हैं कि आपके एक्सपोर्ट्स का डिमांड क्या होगा, एक्सपोर्ट्स नीचे आएँगे, रिपल इफेक्ट होगा और हम इंसुलेट नहीं हो पाएँगे, यानी कि ग्लोबल इंपैक्ट भारत पर भी पड़ेगा?
सबसे पहले तो स्पष्ट कर दूँ कि हम कभी Nervous नहीं होते। सरकार का जिम्मेदारी है, सरकार का दायित्व है कि वो परिस्थितियों के हिसाब से कैलिब्रेट करे, अपने काम को कैलिब्रेट करे, आगे की एक्सपेक्टेशंस को, और उसके हिसाब से हम प्लानिंग करते हैं। सर्टेनली ये जो अनसर्टेनिटी का दौर है और खासतौर पे जब रिसेशन की बात, मंदी की बात आती है विश्व स्तर पर, तो स्वाभाविक है कि भारत पे भी उसका परिणाम तो पड़ेगा ही। हमारे भी निर्यात में थोड़ी कमजोरी आने की संभावना है, लेकिन उसी के साथ साथ हमारे पास कुछ अच्छी चीजें भी हैं, जैसे हमारा सर्विसेज सेक्टर, आईटी सेक्टर जिस तेज गति से सुधर रहा है, बढ़ रहा है, ग्रो कर रहा है, उसमें बहुत संभावनाएँ अभी भी हैं। एग्रीकल्चर में हमने बहुत अच्छा काम किया है। आज भी हम एक प्रकार से फूड सिक्योरिटी अपनी बनाए रखे हुए हैं, जिसके कारण भारत में भी तकलीफ कम है और हम विदेश को भी कई देशों को सपोर्ट कर पाते हैं। इसमें भी काफी चैलेंजेस हैं। आज फर्टिलाइजर बड़ी चैलेंज थी, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पहले से फोरसी किया, उसको पहले से सुनिश्चित किया कि पर्याप्त मात्रा में भारत में फर्टिलाइजर उपलब्ध हो, और जो महँगी भी कीमतों पे भी खरीद, खरीदना पड़ा वो किसानों के ऊपर बोझ ना डाल के हमने सुनिश्चित किया कि किसान अच्छे पैमाने पे अपना बीज बो पाए और food output, food grain output अभी भी भारत का रिकॉर्ड होने जा रहा है इस वर्ष भी, जिसके कारण देश में किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं आएगी।
पीयूष जी, अ,